माइदराबाद में खेले गए पहले T20 माच में टीम इंडिया ने वेस्ट इंडिस को 6 विकेट से मार देकर तीन माचों की T20 सिरीज में 1-0 से परहत बना ली केल गाहुल और विराट कोली की दम पर भारत ने वेस्ट इंडिस के लिए 208 रनों के विसाल लक्ष को हासिल कर दिया T20 में ये भारत पहरा हासिल किया गया सबसे बड़ा लक्ष है इससे पहले भारत ने श्रिलंका के खिलाब 2009 में 207 रनों का लक्ष हासिल किया था वेस्ट इंडिस की टीम ने 20 ओवर के 5 विकेट कवाकर 207 रन बनाएं और भारत को जीत के लिए 208 रनों का टार्गेट दिया जवाब रेंट टीम इंडिया ने 18.4 ओवर में 4 विकेट पर 209 रन बना लिये विराट कोली ने 50 गेटों पर चवड़ान बे और लोकेज राहूल ने 16 रन की पारी खेली वेस्ट इंडिस से खिलाब भारत की ये लगातार साथ भी जीत है पिछली बार टीम इंडिया 2017 में हारी थी सिरीज का दूसरा मैच आज दिसंबर को तिरू होनन दुटम में खेला जाएगा विंडीज ने भारत को हिशाल लक्ष दिया और रोहित सर्मा के 30 के कुल स्कोर पर आउट होने के बाद लगा कि भारत के लिए ये जीत मुश्किल हो सकती है लेकिन राहूल और गोली ने इसे अपने बल्लेवाजी से आसान बना दिया दोनों ने दूसरे विकेट के लिए सो रणों की साजेदारी की राहूल की खैरी पियर ने 130 के कुल स्कोर पर पुलाड के हाथों कैच कराया सलाबी बल्लेवाज ने 40 गेंद पर किप अपनी पारी में 4 छक्के और 5 चौके लगाए राहूल के बाद कोली ने बागदोर अपने हाथ में ली और विंडीज के हर गेंद वाज को सिमा रेखा दिखा भारत को जीत दिलाई उन्होंने अपने पारी में 50 गेंदों पर 6 चौके और 6 चौके लगाए रिजव पत्रे 9 गेंदों पर 2 चौकों की बन मदद से 18 रन बनाए श्रेस अयर ने 6 गेंदों पर 4 रन बनाए शिवाम दूबे मैदार पर उद्रे लेकिन वह एक भी गेंद खेले बिना वापस लोते उन्होंने पारी शान्दा इसलिए और रही क्योंकि उन्होंने पहली 20 गेंदों पर 20 रन बनाए गए लेकिन इसके बाद खेली गए 30 गेंदों पर वाप चौकतर रन जर गए